Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses. तो ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनकी IGNOU में बैक आई है। तो जिन भी स्टूडेंट्स की बैक आई है आपके IGNOU के टर्म एंड एग्ज़ाम में, तो सबसे पहली बात आप लोगों को टेंशन नहीं लेनी है। अब आपको बैक आने के बाद क्या करना है, क्या आप री एग्ज़ाम दे सकते हैं जो अभी जून के एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है, या आपको रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करना चाहिए। तो अगर आपका अभी कोर्स वैलिडिटी है, मैं आप लोगों को एक एडवाइस करूँगी, अगर आप लोगों की कोर्स वैलिडिटी है तो आप री एग्ज़ाम दीजिए। अगर आपके, आपने दिसंबर में आपने फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम दिए थे या सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम दिए थे और आपकी उसमें बैक आ गई है, तो आप जून में अभी एग्ज़ाम दे सकते हैं। हाँ, ऐसा होता है IGNOU में कि अगर आपके मार्क्स क्या हैं, आपके सिर्फ पासिंग मार्क्स हैं, ठीक है, आपके मार्क्स आ गए फोर्टी, तो बच्चे चाहते हैं कि मैं इम्प्रूव करना चाहता हूँ अपने मार्क्स, तो आप री एग्ज़ाम नहीं दे सकते। सिर्फ बैक के केस में आप IGNOU में एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का डाउट होता है इम्प्रूवमेंट, तो इम्प्रूवमेंट नहीं दे सकते आप। अगर आपके मान लीजिए फिफ्टी मार्क्स भी आए हैं कि सब्जेक्ट में सिक्सटी मार्क्स, आप तब भी चाहते हैं कि मैं इसे इम्प्रूव करूँ, तो आप इम्प्रूव नहीं कर सकते। केवल बैक के केस में ही आप री एग्ज़ाम दे सकते हैं। और बात आती है रीवैल्यूएशन की, तो रीवैल्यूएशन अगर आप अप्लाई करेंगे कि वैसे तो विद इन वन मंथ आ जाना चाहिए रिजल्ट, लेकिन अभी भी कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका दो या तीन मंथ हो गए हैं लेकिन उनका अभी तक रीवैल्यूएशन का रिजल्ट नहीं आया है। तो इसलिए रीवैल्यूएशन के लिए ना जाके, और उसकी फ़ीस भी बहुत ज़्यादा है, साढ़े सात सौ रुपये पर सब्जेक्ट जो रीवैल्यूएशन की फ़ीस है। अगर आप साथ में फ़ोटो कॉपी भी मंगाते हैं अपने आंसर शीट की, तो उसके लिए हंड्रेड रुपीज़ और एक्स्ट्रा लगेंगे, means total eight fifty fees हो गई। तो इसलिए रीवैल्यूएशन का ऑप्शन ना चूज़ करके अगर आप री एग्ज़ाम देंगे, आप अच्छे से मेहनत करेंगे, आप और अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और अगर आप रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, अगर आपको पूरा कॉन्फिडेंस है कि हाँ मेरे मार्क्स इतने इंक्रीज हो सकते हैं, तभी आप अप्लाई करना। लेकिन ये मान के चलिए कि दो से तीन महीने तो आराम से लग जाएंगे रीवैल्यूएशन के रिजल्ट में। रिजल्ट ही आने में, जो नॉर्मल रिजल्ट आने में ही इतना टाइम लग जाता है। अब रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करेंगे तो फिर और वेट करना पड़ेगा। तो इसलिए री एग्ज़ाम बेटर है आप लोगों के लिए। और इसके अलावा, अलावा अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है तो आप मुझसे comment करके या मेल करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के ज़रूर शेयर कर देना। Thank you.